नमस्कार आप देख रहे हैं TNP News मैं हूँ अंकुर पांडेरू करते हैं बड़ी खबर का भारत के प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी की गिंती दुनिया के ताकतवर नेताओं में होती है इसी कड़ी में गुरुवार को रूसी राश्पती ने भारत के प्रदान मंत्री की जमकर तारीफ की है इस तोरान उन्होंने भारत और रूस के पुराने और मजबूत संबंदों की भी बात कही पुतिन ने ये बातें मौस्को के वलदाई डिसक्शन कलब की उननिस्वी वार्सिक बैठक में कही है रूसी राश्पती ब्लादमीर पुतिन ने गुरुवार को कहा कि पीम नरेंदर मोदी उन लोगों में से एक है जो स्वतंत्र विदेश नीती को लागू करने में सच्छम है और वो एक सच्चे देश भक्त है वो अपने लोगों के हितों की रच्छा करना अच्छे से जानते हैं मोदी एक आइस ब्रेकर की तरह हैं कई देशों और लोगों ने भारत पर कई तरह के प्रतिबंद लगाने की कोशिश की लेकिन इन सब के बावजूद मोदी ने भारत पर कोई भी प्रतिबंद लगाने की सभी कोशिशों को नाकाम कर दिया टेशला कमपनी के मालिक एलन मस्क ट्विटर के बॉस बन चुके हैं एलन मस्क ने अपने ट्विटर बायो में प्लेटफॉर्म के हैड होने का जिक्र किया है वहीं इस बीच अब खबर है कि एलन मस्क ने ट्विटर के CEO पराग अगरवाल सहित कुछ बड़े अधिकारियों को से हटा दिया है वहीं अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक CEO पराग अगरवाल के साथ पॉलिसी चीफ विजया गाडे को भी निकाला गया है पराग सहित निकाले गए बड़े अधिकारियों को सैन फ्रांसिसको हेड़कॉर्टर से भी निकाल दिया गया है इन अध पराण उनकी डील होल्ड पर रख दी गई थी जिसके बाद 8 जुलाई को ऐलन मस्क ने डील खत्म करने का फैसला किया लेकिन इस महिने की शुरुआत में उन्होंने डील को पूरा करने की ठान ली और ट्विटर के नए बॉस बन गए हैं दिल्ली की हवाद दिन बदिन भीर स्रेणी में आता है प्रदूसर्ण का ये स्तर स्वस्त लोगों साथी साथ ग्रस्त लोगों के लिए भी चिंता जनक स्थिती है केंद्री प्रदूसर्ण नियंतरर बोट के आगणों के मुताविक दिल्ली में गुरुवार को सुबह वायू गुरुवत्ता सूचांक 333 वहीं बुद्वार की सुबह एक्यूआई 262 दर्ज किया गया था जो आज के एक्यूआई से काफी कम था आकड़ों के मुताविक मंगलवार की शांद दिल्ली का एक्यूआई 303 था जबकि सुमवार को दिवाली के दिन ये 312 दर्ज किया था फिलाल बड़ी खबर में इतन साथ नमस्कार